जिस्वन सिंग कवल दी कहाणी है, सड़ दे जखम, प्यारी पैन गुर्मीत से हिली, दुख है के हिक पाट दी ने, जिन्द की मौत दीव डीक जव्याकुल, जखम होर डूंगे हो रहे हन, रात वद्दी जा रहे है, साड़ा जीवन दाय सास्वे चट गया है, समा ते कुदरत रालके होणियां वर्तों दे हन, जा मुखी सरदार अपणियां गर्जां पूरन ले, काले ते गोरे पॉलिटीशन ने रालके पंजाब दी चट्टान वर्गी हैसियत नूं पुडां विच चीर देता ते मसूम जन, जिन्दगी नूं अनाज दे कमजोर दाने वांग, बे दर्दी नर्पी सुटियां, एक पॉलिटीशन चाहिए किसे वी जम दा कायल होवे, अपना इरा दाम नुकता ते ठो संड़ी गिदर तो बगया अडबान जान दे, मैं अपना रोना चिठी दे मुड़ ची शुरू कार देता, पर गुर्मीत मेरे कुलो रोन तो बेना है ही कुछ नहीं, सोगो वाई गरू दा लाक शुकर कर दियां, जिस अज चिठी लिखन दा मौका देता है, पला होवे विचारी रेमो दा, जिस कागज कलम दवाते लिफाफे दा बंदोबस्त कीता, उस कुरान दी कसम खा दिये के लेटर बॉक्स चो भी पावा, रे किसे नहीं तर्स खा दा, उदा अपना देली दुर दशाते रोयाते पसीचिया, देनतां दी अन्नी कतला हमने औरत नू औरत दा हम दर्द बना देता, रेमो जान दी है के एक मजबूर अबला हम दर्दी दी किन्नी पुखी हुन दी है क्यों कि उस लाचार हो के वेख लिया सी, असलों ही सुन, उस हालत विच था मैनों अपनी सही हुन दा भी ग्यान नहीं सी, अज जहीर जी दी मैं मल्किया था, लोहार गिया हुया है, ते मैं ओदी हवेली चवेली है, काफर हुन दी हैसियच सता किस तरह रखी जा सकती है, असल च मैं हफस दी पठी दा बालना, ज जहीर पारी जादा मालक है, रहम हुदा पिता भी ये थी आके हुदा राहक बन गया है, मैं इस हवेली दे बंदन चाजा आदा, बार नहीं जा सकती हंजू वहान दी मैनों खोल ला है, पर रो नहीं सकती, सिस्कियां पिच रिजना इस जिंदगी है, जहीर मियां काफी अज जाद ख्याल है, जद कदी शिराबी हुदे हैं, तद गौनली कैदन दे हैं, पर मेरे हिंदोस्तान जान दे ख्याल नाल, उना दे लहुचे इनकलाब आजन दा आख दे हैं, सरदार बली की साटमिट तू मेरे लतीफ ऐसास नू साटमार जाएंगी, तू मेरे अज़ादी है प्यार दी रूप, उस मेरा रजंदर तों सरदार बेगम ना रख लिया है, ना बदल देन नाल, मजब बदल जान दी, तसल्ली हो जान दी है, गैर मजबी होन दा, एसास दिमाग जो बल दा, जैर बढ़िया रन दा है, उस सुबा दे थोड़ी जिदी हन, पर दिल दे नरम कि हम दर्द हन, एक वार सुरूर च मैनों पुछया, तेरा हिंदोस्तान जाननों जी कर दा, एस सुबाल बिलकुल है जिया सी, जमें किसी मजलोम नों पुछया जावे, पीड होन दी है, एक बच्चे नों पुछना किनी हम दर्द सान जाके तेन मां याद होन दी है, वेदन गुनियां सारियां यादानों होन पुलान दा यतन कर रही है, पर रूच तलखी दा सेक वेपके, जड़ा कदे न कदे पाफ बान उठदा है, जिवें फना हो चुके इस्तरियत वेच जीवन दी कोई रों जिन्दा होन दी है, मैं सिद्दे किते ते तेयां किते कागजान च चोरी छपे लिखी डायरी भी पाड़ देती, दिल्च कदे वें जाग उठता है, ये दुनिया सची वेशियां दी नहीं, क्योंके जहीर ने मैनू लहौरों जमाल ते फत्तु तांगे वालेयां तो टाइसों नू तर्स खाके खरीद के लियां दा सी, टाइसों पे आओ तो कदों लियां दी गई, एक वारों ना अपने सचे इश्क दा इजहार कर देयां दस्या, मैनू तेरा अगले दिन ही तेनसों मिल दा सी, पर मिल लिया आ नहीं, क्योंके तेरी पहली नजरी मैनू बुरी तरां फटड़ कर गई सी, मैं किस तरा मनना के रांजियां विच्चों इश्क ते हम दर्दी खतम होगी, अज टुटा फुटा चे ताख दै कि असी, पाव मैं, मेरा पिता, मेरा प्राशिंदर, राम गली चे तांगे ते स्टेशन नू नठे जा रहे सी, सारा लोह और तुएं ते अगनाल चुल से जा रहे सी, गलियां ते सडकां ते मनुख दा खोन अग बढ़यां प्यासी, इस हफडा दफडीच ख्याल आया, कि जिन्दगी सारियां चीजा नणो प्यारी है, राच असां दो लाशा औरते मर्द दियां देखियां, जिना चो गरम खोन निकल के सडक नू दागी कर रहे सी, असी तांगे चो सारी कंबन लाग पै, एक ह पोटल चो निकल के होना सानू केर लिया, मेरे पिता दी गर्दंच एकने चाट चुरा खोबता, वो तांगे चो लुड़क के सडक ते टैप है, दोनू में शिंदर पिछे सडके सडक नसे जानियां वेखिया, एना चेता है मेरी चीक जरूर निकली सी उस पिछो बताने की ह हो गया, कई दिन मैं फत्तूते जमाल दी करड़ी कैच रही, फिर मेरा सौधा तै हो गया, हिंदोस्तान ने अजादी लिए बढ़ियां कुर्बानियां दितियां सन, मैं भी अपनी अजादी लिए, पिता दे प्रावार चुकियां, ते अपना आप, एस चाकच मेरी होर वी हां मजब, दुखी साथ रहन, एक कश्मीर दा तोफा सत्या है, जिनू पहले हम लेटी, बारा मूले तो कसी इटले अंदा सी, उन्हों अपने माम बाप दा कुछ नहीं पता, मनुख दी सारी सत्या ही निसल है, निडाल है, एक पोठो आर्दी दुबेरन पेंड़ दी वीरा वाली है, जिदी वारता अत ही रू कमबा हुए, वीरां वाली उस एस चक तक पहुंच दी नौ वार विक चुकी है, हर थान नफाई देंदी आई है, उन्हों जहीर दे राहक अलिये जांगली दी भीवी है, उस एक दिन अपने पारुफने छालेयानू फेंदेयां दसिया, उधी के पैन को शलेया होर भी सी, पचीती कुडियां चोना दुहानू अब्दुल खोजे ने छाट के गडलियां सी, बरकत सिंग दी हवेली उना मुझाता ने कतलगा बना ले सी, जिते बच्चेयानू तेल दे कड़ायां जित तलेया, महान तु जोता सिंगू रादी अख विच लाल सुया सलाइया फेरिया गया, इसलिए के उस सिदक छड़की इसलाम ने उन दे सन, पांसो तो पर इस्तरियां ते बच्चे बड़े ते जवान ने कां तस्यानल कतल किते गए, इस सारी खुनी हो ली, इसलिए खेड़ी के साम राज हिंदुस्तान ते पाकिस्तान दो कौमिया तानू अजाद कर रहा सी, साम राज दी सारी करवाई कतले आम हाले दो ही पासी जोरां ते सी, एक दिन जहीर ने अख बार दीक खबरवाल त्यान दुआया, अमरे सर देक अत स्याने मुंडे ने अफीम खाके आतम कात कर लिया, इसलिए के दुनिया पागल हो ग अधिया नू तेक दी तार लंगा आके हलाकूते चंगेज नू भी शर्मिंदा करता, ए नौजवान राइटिस्ट करके अमरे सर दी स्यानी सोसाइटी चपर सेद सी, मैंनू खबर पढ़के अफसोसी होया, उस नौजवान नू भी चाईदा सी, ओ भी कातलां ते लुटेरि जान दी तार चे शामल हो जान दा, राज के लुट मार करदा, ओदे देश वेच भी औरतां रूली गईया सन, ओभी ओना दा वपार करदा, ए कद दा तरम तोड़के उस नल शादी करवान दा ते अपने आपनों अजाद हिंदोस्तानी, ते स्वया मान नाल उच्छा समय द इस चक कश्मीर है, पोठुवार है, मज्जा है, फ्रोजपुर देश शर्नार थी, पुरानी बार थोड़ी दिल्ली वी आ रड़ी है, थान थान दियां बोलियां, पांद पांदे मजबते कल्चरानल पंताडी चक मिल गोबा हो गया, जो मैं दूर नेड़े दे गन्ने भेल कल्वी वाई आते है, वाई आत समझ के हिंदोस्तान सानू लजाना नहीं चोंदा, असी ओनाली कोड है, हिंदोस्तान दी स्वच्चता विच गुना दा अत्मलीन दाग, ओदे अत उच्चे उठ दे सुमाज विच गलियां, सडियां, लाशां, उच्चोंदा किसे तरा, अस अरतों ने, देश दियां वंडियां नहीं पौईयां, स्टे ते जाके असलाम, हिंदू, ते सिख तरमनू, गाला नहीं देतियां, अखबारां विच जैर असा नहीं छिड किया, ते कौम दियां लीडर असी नहीं सा, पर जो कुछ असानल होया है, कि उदी तफसील कोई जि का खुदा वी कतल हो गया है, असी हफ्स दे बग्यार दी पना विच्चा, उदी खुरा का थोड़ा खावे, जब बहुत औरतों ते मर्द दाए, पहला जुलम नहीं, सदियां तो नहीं अपनी मर्जी अनुसार पन्यां तोड़ेया मरोडेया जा रहे है, औरत मुसल्मान हो हिंदू जासे कोई चंगे तो चंगा तर्मों दे दिलों उस विरोध अगनी नू नहीं बुजा सकेगा, प्यान मैनू तेरे नल गिलाए, इस लई के तू सिख तरम दी पैदा पार है, कदी मैनू भी इस तरम दा मान होंदा सी, पर होंते कुझ भी ने रिया, तेरा तरम इक जए रहबर दी रहमत सी, जड़ा पंजाब दे ने रेच पूर्ण मादा चांदबान के चड़िया, उद दुनिया पार दे हिंदू मुसल्माना दे एत्याद दी विचकारली कड़ी सी, उदे सज्जे मर्दाने दी शक्सियच असलाम जेउंदा सी, खब्बे पाई बालेच हिंदू तरम पर फुलत, ओर एबर एकता दी रूँ सी, सारे सिख कौम ओदे साकार रूप, उस वेशवानू जगत माता कैके सतकार्या सी, उदी उम्मत दे बुजुर्गा अबलादा सात बचौली हजारां शेहिदियां प्रापत केतियां सा, पर गुर्मीत तेरी कौम ने स वांगतार लिया, कि एनना जुलम सिख तरम दी वडिया आई सी, पंजाब नू हर पहलू तो बलवान करन वाले सच्चे कौम प्रस्त, गुरु नानक देवजी दे नानू तुसी वटाला आता, तो अनुचाहिदे तुसी ओस गुरुनू बेदावा दे देव, त्याग जरूर पैना ते पुत्रियां पुकार के वरोंदा, सड़े सड़े जखमा ते हम दर्दी दी मल्लम रखदा, उनू मनुख दा दर्द सी, पंजाब नाल प्यार सी, तुसी लम्मे लम्मे जलूस कड़ कड़ोदा गुरु प्रभ मनान वालेव, उदी रूनू मार देत्ता, उ पंजाब कतल कार सुटे है, इना गड़े सड़े जखमा नू छेड़ेयां पीपी निकलेगी, रादी बदेगी, असी हिंदोस्तान दे जखमा, जिड़े पाकिस्तान च करा रहे हैं, हिंदोस्तान दा गंदा जिस्ते पाकिस्तान बुक करे हैं, उदे कुत्ते उनू हाबडी पो कच खा रहे हैं पर उस्वेट गुनागार आरत ये ते पुछनाई गुनाई इक वार जहीर दी बीवी आ आईशा बेगम मेरे कोल हवे लीचाई जहीर के ते बार गया आसी ओदे ख्याल्च में काफर ने ओदा खावंद खोले आसी पहलों ओदे चेरे ते मेरे बारे नफरत ते गुसा सी पर मर्द दी निर्दायता ते बेवफाई अगे असी दोवे हम दर्दी दियां पुखियां सी मैनू ओदे बड़ा तरसाया पर उ मेरे गम ते रोप है मैनू सचे दिलों पैन के आखर और दा दिल सी कि मेना पसीज़ दा मैं ओदी गलबकडी चे पहले दिन फुट फुट रोई क्योंकि मजलूम दा हम दर्दा आगया सी मेरी आखां पिता दी लाश काडी सड़कते लव लुहां तड़पदी देख रही हैं साल ओ पंजाब दे रैबर दा वास्ता पारे आसी में ती हजार पैना दी बेवसी ते रोई बारा लख ते रोई पंजाब दे कतल ते रोई मनुखता दी मर चुकी रू ते रोई एक मजलूम ओरत जड़ी लीडर नहीं वजीर नहीं गवर्नर नहीं अज सड़ी हजारां दी गिंती नूँ अखों ले किता जा रहा है हिंदोस्तान ते पाकिस्तान दे दुश्मन दो दुश्मन देशान पर दो में गौर्मेंट अपोच लोड अनुसार मिलवर्तन भी कर लें दिया है कराची ते दिल्ली दोस्त हन पर कश्मेर साड़े ले कागजी कारवाई काफी है जा अखबारां चंगे ब्यान चाप देन दिया हन गौर्मेंट नूँ होर भी कई रुजे में हन उसको मांतरी शोरत हासल करनी है एशिया दा लीडर बढ़ना है साड़े वाय आत्ता ले समाते सर्माया बरबाद करन्दी की लोड पिछले मिने तु मैंनू पता लागया है कि मेरे अंदरों पाप जाग पया जिनू ना कोई देश सम्भेगा ना तरम एक पिता वी उदा पिता नी बढ़ेगा वीरा वाड़ी कोड़ी के बच्चा है ते हुन फेरू मैदवारी चे है रेमोन वे थे आके जमें है किनी दुख तवस्त है साड़े नियासरेयां तु बिना एक अज़ेई नसल दुहां डुमीनियाना विचारी है जिता कोई खुदावी वारसों नू तियार नहीं साड़ा की गुना सी जिस लई साड़े ते जुलम दे पहाड तोड़े गए कि ये बच्चे अपनी मर्जी नल खुदरो पौध्या मांग पैदा हो रहे हैं उना दा की बनेगा कदे किसी लीडर जां वजीर ने सोचे साड़े अंदर एक लावा रिज रहे है एक जवाला मु आचुकी यहां ते रह्मो सूर मरन ने जो दिता खा लिया जो तर्म बढ़ाया अपना लिया मैं पूछ दिया औरत ना कैन वड़ी कच्ची वफाई कदों सी असी किसे कौमीय दा हिसा नहीं रहे हैं मैं वीरां ते सत्या नमाज पढ़ लेंड नाल ते हलाल खा लेंड नाल भी मुसल्मान नहीं समझियांगे हैं रह्मो अमरत चाके चटका खाके सेख नहीं बन सकी ओ मुसली ते असी काफरी रहे हैं इं मर्द दा मुक्तियां देन वड़ा तरम हैं जिन्दगी नालों कौमलता लाल हैं नफस दियां बज़र सटा नाल सारे अंग छिले गए हैं पर तलक हकीकत ते तिहास वे चो नुच्ची नहीं जा सकेगी असी कदे जिन्दगी दियां राणियां सा असी कदे महात्मा मुद गुरु नानक ते मुहमद साहिब बर गे पैगंबर दुनिया नू देते सन पर आज समेदे नक्ष साधी हालत ते लहु पी जियां चट्टाना जम गए हैं मेरी ये चिठी प्यान गुर्मीद तेरे राई सारे हिंदोस्तान नू है वो सदा अजाद रहे खुशाल वसे कुमांतरी शोरत हासल करे उधे लीडर वजीर ते राज परमुक जम जम कान्फरंसा दियां पर दान गियां डॉन उधे वीर सपाई राद दिने जि इतने उना दी शान दुगणी कर देती है कश्मीर दी फते उना नू दुनिया दी श्रोमन ता वल्ला जाएगी असी तो अनुशो बिच्छा ते असी सांपेज दियां ओर जखम नसीब पैना तो अनुखी दे सकती हैं जिना कोणों रब ने सब कुछ खोले है तुसी सारे हि लचाना के कदे असी हिंदोस्तान च बराबर दी वोट दियां हाकदार सा जिदे आसरे जवारलाल वजीर आजम ते बलदेव सिंग वजीर जंग बने हान तुसी साड़े ली कोई खतरा ना से हेड़ना अपनी वीरता संबाल के रखनी पामे असी कट्टिया होया हिंदोस्ता जिदी तो अनू लोड नहीं जिनू कोई सुमाज नहीं अपना सकदा कोई तर्म नहीं साम सकदा साड़ी गुनागा रोलाद अपी रूल खोड के पाल जाएगी जिदा कोई देश नहीं तर्म नहीं कौम नहीं रभ वल्लू भी सानू भी पना मिल जाएगी वदेश हैरां द दे चक्ड़े बड़े लम्मे दोरियां चत्तां दे हुंदे हैं असी अपने गाकां दी सोखली दुकाना होते रंगीन साइन वोड लटका आलवांगी हैं इत्थे विकदी है हिंदोस्तान दी सुंदरता दी इज़त रोटी दी टुकडे तो असी किसे लिए पार नहीं साबत ह और चौंदियां ते नाई चौंदियां के साई डिखातर हिंदोस्तान के से संकट चपवे एक अतर मन पहन दी सारे हिंदोस्तानों सत्ष्री कालते काफर दी सलाम हजारां पहना दे सड़ दे जखमानार mainhasarदारा उर्फ रजदर काओर बी तन जस्वन सिंग विर्दि दी कह कड़ाने गांाने बेवत ने मर्वाद साब कह रहे हैं संत उसी इंदर ने लोकां यां गलनां कार रही यो चंगी ऎलै तहों और प्हेन है अनुवा इसमा आसी मुड़फ के इक दूजे नल मिलते सकना नहीं। ये नहीं किया जा सकता। कोई कटना दासना। तुसी उनना लोकां दे किरदार बारे जान जाओगी। एक गल क्या कि मरवाद साब अंतरत्यान हो गया। मैं सोचन लगा क्यों केड़ी गल करनगी। क्योंकि जदो तुसी एक दूजे दे संपरक चाहे हैं। उनने पिछले पंजास आठ वरे यांदे ज साड़े लई वो हाले भी लायलपूर ही है। मैं पुछेया तुसी लायलपूर ची जम्में पले सो। बिलकुल मरवाद साब ने ज्वाब देता। उते साड़े पिता दी वर्क्शॉप सी ते साडवावा गुजारा चाल रहे हैं सी। पले वेले सान। हर चीज सस्ती सी। ह जंग दे देनाज कुछ तंगी जरूर हुए सी। मैं फिर पुछेया थे तुसी अगस्त संताली तु पहल नहीं इदर आगे सो। नहीं। क्यों। सानूमीद ही नहीं सी कि लोकां दी आपस ट्रेनी कटवड़ होएगी। ए गल कैके उफिर खामोश होगे ता मैं मैं महसूस कि ताके उननी सो संताली दी उस सारी कटवड़ दा द्रिश जरूरी होना दी अखा सामने साकार हो गया हुएगा। मैं भी चुप कर गया। अगे गल करन दा कोई लावी नहीं सी। शाम टाल रही सी असी लोक मरवास आप देका अरंदर वेड़े चे बैठे सा। सानू खाम तो उर्पास से वल लाओ। मैं चाल है क्या हो नहीं है। मैं पुछे हैं मैं चला ना जावां। नहीं बैठो मेरे को मरवास साब बोल पए। ते चिंता न करो। कबरान वाली कोई गल नहीं है। फिर रुक के बुले। हां ते अपना कटवड दी गल का रहे सा। पर कटव अगरो मरवास साब फिर अंतर त्यान हो गए। मैं भी बोलना ठीक ना समझया। कई बार चुप भी जरूरी हुन दी है। पर चुप तबा कोन सी। मैं चौवी वर्यादा सा मरवास साब मद्दम जी अवास्ट बोले। कटवाड शुरू होई। तो साधे लोकाली सरकार न देता। उथे सानु एक दिन दे साब नल अद पा आटा मिलदा सी। वो काफी सी महरानी नल पुछिया। वो हास के बुले तुसी मन लोगे। नहीं मैं नहीं मन दा। नहीं वो कुछ भी नहीं सी। मरवास साब ने क्या। पला एक बंदा अद पा आटा खाके के में जोंद रह सकता है। नाले लोग केंदे सी के लायल पूर अन्नदाकार सी। वो अनाज लोकाने पोर्यांच लोकाले आ सी। नाले असी लोग पलां विची बेवत ने हो गये सा। बेवत ने समझ गये ना। हाँ मैं क्या। तो फेर बोले है ना दिल्चस्प गल। उहीं तरती सी। उहीं वस्णवाले उहीं लोग सी। पर पता नहीं कि में वो कुछ बेदीन लोकान दे तन मंच जहर फैल गई सी। ते नागा मांग हर किसे नूँ डस दे फिर रह सा। यह हुई गल सी। पर तुसी सोचो ता सही जरा। उन्हान ने फिर क्या। बंदा अपने कार्दे वतन करके तर्थी दे जीवन नल जुड़िया होया है। तो उदे करकर के तर्थी उन्हों अपनी मान देशती है। पर एक दिन अचानक की कुछ जाबर लोका कहने ने कि उन्हों तुसी लोके इस वतन वाले ते अपने करावले नहीं रहे वालके तुसी किते जुगे भी नहीं असी तो अनू तबाह करन ली आया पर तो अडियंती या पेना साडी हवस पूरी करन ली जी हों दिया रहनी है। हाँ मैं किया ये साचसी लोको ना दे लफजांच महाजर बणके रह गये सान। मैं देख्या मरवास साथ या खंच एक एक हंजु लटक गया सी। मैं किया चल नालोना दे मन विच्चो इर्खा दे व्यारपा भी खतम हो गया। मरवास साथ वर्गे बेलाग बंदे हुन बहुत थोड़े रह गये। लायलपूर दा खाल सा स्कूल महाजर केंप सी। स्कूल ता काफी वड़ा सी पर लोक ता आई जा रहे सान। लगातार आई जा रहे स मरवास साब ने दस्या। मैं पुछे कितो लोक आई जा रहे सान। आले दो आले दे पिंडा तो। उन्हानू कौन लेके आऊंदा सी। फोजी लोक। वचारे चंगे सान। उन्हान दे खिलाफ कुछ नहीं किया जा सकता। कुछ कैंड दा लाब भी नहीं सी। मैं कुछ ब सादे पिताजी ये कालपुर्ख दा पाना मननवले बंदे सान। पर असी उत्यों जीमीदार्वी वेखे जना दी बेश महर जमेन सी शाही ठाट सी देश पार्चिज्जत हुंदे सी पर हो रुफ्यूजी बणके केंप च रूल रहे सान। कईता नीम पागली हो गे सान। हर मरवास साब ने डड़ी उदासी नल किया। उन विच्चो कहिया ने अपने पिंडावालियां मुसल्मानानों सुने ही पे जेओ। ए पड़ यलो को तुसी सान। बेवतना तक कारी चड़िया है। चार दिन रजमी रोटी तक हुआ चड़ू। ते की असर होया? मैं पुछ मैं उतावले मननन। मैं उही तो अनू दस्सन लगा मरवास साब बुले। एक दिन सुवक्ते असी देख्या के खाल सा स्कूल वाल ओंधी सड़कते। गड़्यां दे गड़्य तूरे आ रहे ने। ति उन उपर बैठे गबरु आने गंडास से तलवारां ते नेजे चुक फेर किसी साड़े लोकां कोड़ वी दास भी है थियार सानों भी मुकाबले ली तियार हो गए ते स्कूल दा लोहे दा खिड़क बंद कार देता। साची केंदे ने मैं कुछ कैन लगा ता उनने मैंनों टोक किया। की। मुसीपतां कलियां नहीं आओ दिया। बिलकुल सही फेर बोले एदरों हर कोई लड़न मरले तियार हो गया। असी सोच रहे सा शेरावांग लड़के मरिये पे डवांग जिबान हो ये। बिलकुल ठीक सी मैं क्या ता मैंनों भी संताली दे दिन चेते आगे। मैं होदों चौना साल दा सी ते सारी तबाई मेरे समने होई सी। साड़े थे जिलंदर चे महला गुविंदगार दे लोका ने भी काफी काटवाड कीती सी। ते बेशुमार मसूम जाना तबाव होगी यांसी। ते हुन जदों कदी में होना दिना बारे सोच दा ता शर्म मैसूस हुन दी है बलके नमुश्री। मर्वा साब ने क्या दरसल स्याने लोक ता समझ दिया है पर जनूनी कमीने लोक नहीं समझ दिया है कि देश दी गोरी सरकार ने देश चड़न तो पहले ही लोका दे मना चे नफरत बार देती सी। ते सब नहीं तर मादे लोके के दुझे तो पैखान लग पैसा ये बहुत वड़ी साजिश सी में क्या पर असी लोक ना समझ सके। हाँ मरवास साब ने फेर के ऐए इसी करके उना तलवारा नेजयां ते गंडासियां वड़े लोकान असी ना समझ सके। शाम तल दी तल दी रात हो गए इसी जदो मरवास साब दी छोटी नूं वेड़े दा बलव जगॉन ली आई। तartין हसाब करें मैं अनों टोकिया मरवास साब हने रहा ता हने रहा है ना हाँ रही है उना जवाब देता है पर मैं चौना अपनी गाल खतम होन तक हने रहीं रहां किस करके पता नहीं चंगा तो अड़ी मर्जी मेरबहनी क्या कि उपछला हास पहे ते फिर गंबीर हो गए बोले पावे रात ले आईए, पर गलपूरी कीते बगार में तनु जाननी दियांगा, मैं चुप कीता रेया, मरवास आपने फेर किया, उना गड़ियां ते कोडियां वले लोकाने स्कूल लूं केर लेया, सानु लगा क्या मद्दा देना आगया, कहीता खोश होए, कि अपनी लायलपूर् होगे, इक अजनबी देश्च जियों नालोता है, यह मौत बेतरी है, नाले सोच दियां आखर ता अपनी लोक ने, मरन गेता पावें, छावें सुटन गई, मरवास आप डुसकन लाग पे, वो पावख हो गए सान। मैं डड़ियां ते फिर तुसी मुकाबला नहीं कीता, नहीं क्यों, लोड़ी नहीं किस करके मैंनों हैरानी हुई कि तुसी उना दे पैर फड़ ले, मैं तो उन्हों दस्तां कहके मरवास साब के ते दूर चले गए, सारा इदरे शक्खागे लिया के बुले, जो तो सी स्कूल दे कमरियां चो दुख गए, तो उना लोकाने कंदा गाल सुनों, दस्तों मैं किया, फिर बुले, सानू कमरियां चो दुख के बैठे बेख के, उना लोकाने ललकारा मार के क्या साथो डरा ना, असी भी तो अडे वर गे इंसान ही है, तो अडे वास ते गड़े पर के खान पीन दा समान लेके आया, सुन दे हो तुसी, असी सार अर्दी परी पुकार सुन के, असी बार निकले, तो जीरा करके पुछिया, तो चोदरी जी हत्यार नलका दे लिया आया, एक चोदरी ने निमरता नलकिया, सानू डर सी के के खान पीन दा समान साडे कड़ो राची ना, कोई खो लाई, बड़े पैड़े दिन आ गे ने, हर हुर्पा से लुट खो रही है, तो फिर मैं उतावली पनल पुछिया, तब मर्वाद साब हुर्पा बखो गए, बोले हो लोग हर रोज होंदे रहे, जदों तक असी होतों, टूरनी आए, तन वावाद,